एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था जिसका नाम Mohan था। Mohan एक बहुत ही डरपोक लड़का था। उसे भूत प्रेत और नकारात्मक चीजों से बहुत डर लगता था। एक दिन Mohan अपने दोस्तों के साथ जंगल में घूम रहा था। अचानक उसे एक भयानक आत्मा दिखाई दी। आत्मा बहुत डरावनी थी। उसके शरीर से आग निकल रही थी और उसके आंखें लाल थीं। Mohan बहुत डर गया। वह अपने दोस्तों को छोड़कर भागने लगा। वह जंगल में भागता रहा, लेकिन आत्मा उसका पीछा करती रही। आखिरकार Mohan एक पेड़ पर चढ़ गया। आत्मा पेड़ के नीचे खड़ी रही और Mohan को देखती रही। Mohan बहुत डर गया था, वह रोने लगा। तभी एक बूढ़ा व्यक्ति वहां आया। बूढ़ा व्यक्ति एक साधु था। उसने Mohan को देखा और पूछा, क्या हुआ बेटा? Mohan ने बूढ़े व्यक्ति को सारी बात बताई। बूढ़े व्यक्ति ने कहा, तुम चिंता मत करो, मैं इस आत्मा को भगा दूंगा। साधु ने अपनी मंत्र पढ़ना शुरू किया। जैसे जैसे साधु मंत्र पढ़ता गया, आत्मा कमजोर होती गई। आखिरकार आत्मा का अस्तित्व समाप्त हो गया। Mohan बहुत खुश हुआ। उसने साधु को धन्यवाद दिया। साधु ने Mohan को बताया कि सभी आत्माएं बुरी नहीं होती हैं। कुछ आत्माएं भटकती हुई आत्माएं होती हैं जो अपने परिवार और दोस्तों को खो चुकी होती हैं। वे किसी की मदद के लिए भी आ सकती हैं। Mohan ने साधु की बात मान ली। वह अब भूत प्रेत और नकारात्मक चीजों से नहीं डरता था। वह जानता था कि सभी आत्माएं बुरी नहीं होती हैं। कहानी का संदेश: हमें हमेशा भूत प्रेत और नकारात्मक चीजों से नहीं डरना चाहिए। हमें याद रखना चाहिए कि सभी आत्माएं बुरी नहीं होती हैं। कुछ आत्माएं भटकती हुई आत्माएं होती हैं जो अपने परिवार और दोस्तों को खो चुकी होती हैं। वे किसी की मदद के लिए भी आ सकती हैं। कृपया वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।